जय हिंद, फिर से स्वागत है आपका आज के इस लेक्चर में। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन बोर्ड पर देख रहे हो कि इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण पॉलीहेलोजन कंपाउंड के बारे में। दो पॉलीहेलोजन कंपाउंड है, मिथाइलिन क्लोराइड और CHLOROFORM. तो इस लेक्चर में हम लोग मिथाइलिन क्लोराइड और CHLOROFORM के बारे में जानेंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। मिथाइलिन क्लोराइड, इसका निर्माण मीथेन के द्वारा होता है और इस मीथेन का जब क्लोरिनेशन करवाते हैं सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में, जिसे एच न्यू भी लिखा जाता है, तो चार कंपाउंड प्राप्त होते हैं। एक मिथाइल क्लोराइड, दूसरा मिथाइलिन क्लोराइड, तीसरा है CHLOROFORM और चौथा है टेट्राक्लोरोमीथेन। इन चार कंपाउंड का मिक्सचर प्राप्त होता है और इन चारों कंपाउंड के मिक्सचर से जब ड्राई डिस्टिलेशन किया जाता है इन चारों के मिक्सचर का, तो इसको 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 यानी इन चारों को अलग-अलग कर लिया जाता है। तो क्या-क्या प्राप्त होगा? Methylene chloride, methylene chloride, chloroform और टेट्राक्लोरोमीथेन। ये चारों कंपाउंड अलग-अलग प्राप्त हो जाएंगे ड्राई डिस्टिलेशन मेथड के द्वारा। ये जो मिथाइलिन क्लोराइड होता है यह वाष्पशील होता है, रंगहीन होता है और मीठा गंध वाला द्रव होता है। मीठा गंध वाला यानी अच्छा गंध वाला द्रव होता है। इसके उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग पेंट जो कलर कर दिए जाते हैं, पेंट कर दिए जाते हैं, उस पेंट को साफ करने में किया जाता है, पेंट को दूर करने में किया जाता है। इसका प्रयोग धातु को भी साफ करने में किया जाता है, जैसे धातु पर पेंट कर दिया गया हो या फिर धातु पर जंग लग गया हो, किसी भी प्रकार का, अ, उस पर परत जमा हो गया हो धातुओं पर, तो उस धातु पर धातुओं को साफ करने में इस, अ, मिथाइलिन क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग एरोसोल में प्रणोदक के रूप में भी किया जाता है। एरोसोल क्या होता है? तो ए, ए, इसमें, ए, द्रव में कुछ गैसें घुले होंगे, उसी को एरोसोल कहेंगे। द्रव में गैस को घुलने से जो सॉल, सॉल प्राप्त होगा, कोलॉइड विलयन प्राप्त होगा, उसे कहेंगे एरोसोल, जो कि आप लोगों को सरफेस CHEMISTRY में पढ़ना है एरोसोल। तो एरोसोल में प्रणोदक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ये प्रणोदक क्या होता है? तो देखिए, जब आप लोग फॉग की बात करते हो या फिर, अ, शादी ब्याह के सीजन में जब जयमाला का समय होता है, उस समय स्टेज पर चढ़ करके और, अ, जब माला एक दूसरे को पहनाते हैं तो जिससे, अ, जो, अ, उजले टाइप का जो फुहारा निकलता है, उसी का प्रयोग जो करते हो आप लोग, तो उसमें भी एक, अ, उसमें द्रव भरा रहता है और द्रव जो होता है ना वो मिथाइलिन क्लोराइड का और फिर ये फ्रियॉन वगैरह वगैरह का भी हो सकता है, फ्रियॉन का भी हो सकता है। तो ये द्रव भर दिए जाते हैं ताकि उसमें से फुहारे को निकलने के लिए प्रेशर उत्पन्न हो सके। तो उसी प्रेशर को बनाने के लिए, प्रेशर को बनाने के लिए जो द्रव का प्रयोग करते हैं तो उसी को प्रणोदक कहते हैं। अच्छा, तो इसका ये तीन प्रयोग हो गया। जब इसकी हानि की बात करें तो METHYLENE CHLORIDE वायु में कम मात्रा में उपस्थित रहेगा तब इसके प्रभाव से सुनने एवं देखने की क्षमता में कमी हो जाएगी। यानी वायु के कम, वायु में जब ये कम मात्रा में उपस्थित रहेगा तो कम मात्रा की उपस्थिति से यह हमारे कान को समस्या होगा, यानी कान के संपर्क में आएगा तो कान सुनने में समस्या होगा और आँख के थोड़ा सा, अगर थोड़ा सा संपर्क में आता है तो देखने में भी समस्या होगा। लेकिन जैसे ही ये अधिक संपर्क में आता है, अधिक मात्रा में वायु में उपस्थित रहता है, तब हमें चक्कर आने लगता है और साथ में अंगुलियों में सनसनी होने लगती है, जो हमारे उंगलियां हैं उसमें सनसनी होने लगती है। चौथा क्या है कि नेक्स्ट क्या है कि त्वचा के संपर्क में आने से तीव्र जलन उत्पन्न हो जाता है। यानी METHYLENE CHLORIDE त्वचा के संपर्क में जैसे ही आता है तो जलन उत्पन्न होने लगता है। जैसे जो पेंट कर, पेंट को साफ करने में जो मिस्त्री हैं वो काम करते होंगे तो उनके, उनके वो जो देखते होंगे कि पेंट को साफ करने के लिए अपने त्वचा को किसी, किसी वस्त्र से ढक लेते हैं या फिर किसी पात्र से ढक लेते हैं ताकि METHYLENE CHLORIDE उनके त्वचा के संपर्क में ना आए। तो त्वचा के संपर्क में आने से जलन उत्पन्न होने लगता है। और सबसे बड़ा इसका जो है इफेक्ट है कि आंख के संपर्क में आने से कॉर्निया तक को ये जला डालता है। यानी आंख के संपर्क में जैसे ही आएगा तो आंख का कॉर्निया जल जाएगा, यानी कि आंख भी खराब हो सकता है। इसलिए कहते हैं कि METHYLENE CHLORIDE को जब अपने घर पर लाते हो तो बच्चों से दूर रखा करो ताकि ये बच्चे इसके संपर्क में ना आए और आंख में ना पड़े, ताकि सुरक्षित रहे आंख इसका। तो आंख के संपर्क में आने से कॉर्निया जल जाता है। तो ये रहा METHYLENE CHLORIDE। CHLOROFORM की बात करें तो सबसे पहले हम इसके बनाने की विधि, विधि की बात करते हैं। बनाने का पहला विधि ये रहा, मीथेन से बनाते हैं। मीथेन से कैसे बनेगा? तो जब इसका क्लोरिनेशन करवाएंगे तो आप लोग देख रहे हो कि methyl chloride C H two C L two और CHLOROFORM बनता है सी एच सी एल थ्री। तो सी एच सी एल थ्री को भी हम लोग ड्राई डिस्टिलेशन के द्वारा अलग करते हैं। तो पहला ये विधि हो गया। दूसरा विधि है कि इथेनॉल की अभिक्रिया ब्लीचिंग पाउडर के साथ, विरंजक चूर्ण के साथ जलीय माध्यम में कराएंगे तो CHLOROFORM होगा, बनेगा। इसका थोड़ा मैकेनिज्म देख लीजिएगा। इसके फर्स्ट स्टेप में ये विरंजक चूर्ण आएगा जल के साथ, जल के साथ जैसे एच ओ एच लिखते हैं हम, तो इसका जो एक मॉलिक्यूल है ओ, इस ओ के साथ मिलेगा और ये एच, इस सॉरी एच ओ के साथ मिलेगा और ये ओ एच रहेगा। तो ये दोनों जो आपस में रिएक्शन करेंगे तो सी ए और इसके साथ दो ओ एच आ जाएगा, तो बन जाएगा सी ओ एच का होल टू और साथ में ये सी एल टू बाहर निकल जाएगा। तो पहला स्टेप में बन रहा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और साथ में सी एल टू। इसका सेकेंड स्टेप में क्या होगा, तो ये जो सी एल टू बना हुआ है ये आएगा क्लोरीन के साथ, C H three C H two O H के साथ, और ये जो क्लोरीन है, क्लोरीन आएगा इथेनॉल के साथ। तो ये जो इथेनॉल है इस क्लोरीन के द्वारा ऑक्सीकृत हो जाता है और यह क्लोरीन एक प्रकार का दुर्बल ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि दुर्बल ऑक्सीकारक जो होता है वो वन डिग्री से अल्डिहाइड का निर्माण करता है। तो यह क्लोरीन एक दुर्बल ऑक्सीकारक की तरह कार्य करेगा और वन डिग्री अल्कोहल से बना देगा अल्डिहाइड, यानी C H three C H O, और साथ में बाहर निकल जाएगा H C L, H C L बाहर निकल जाएगा। इसका दो मॉलिक्यूल बनेगा, इसका दो मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा, ये बन गया। तो इसका दो मॉलिक्यूल लेना पड़ेगा, यहाँ पर बैलेंस भी हो गया। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, तो ये जो एसीटल्डिहाइड बना है, एसीटल्डिहाइड, इस एसीटल्डिहाइड के साथ आएगा फिर से सी एल टू। एसीटल्डिहाइड के पास कौन आया, C L, C H O, इसके, इसके साथ आ गया सी एल टू। और ये सी एल टू जो है ना, इसके साथ रिएक्शन करेगा तो ये क्लोरीन इस कंपाउंड के अल्फा हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है। ये, ये कार्बन और सॉरी, ये अल्फा कार्बन और बीटा कार्बन, ये बीटा हाइड्रोजन को यहाँ से ये प्रतिस्थापित कर देगा क्लोरीन। तो यहाँ से हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन तीन क्लोरीन के द्वारा प्रतिस्थापित हो जाएंगे, तो कंपाउंड बन जाएगा सी सी एल थ्री और साथ में सी एच ओ, और बाहर क्या निकलेगा तो एच सी एल, तीन एच सी एल यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। तो ये कंपाउंड बन गए। ये जो कंपाउंड है इसका नाम है ट्राइक्लोरो एसीटल्डिहाइड, या फिर इसी को हम लोग कहते हैं क्लोरल। क्या कहते हैं? क्लोरल, क्लोरल। अब ये क्लोरल क्या करेगा, तो ये क्लोरा, क्लोरल आएगा फिर से, ये, ये जो बना है पहला स्टेप में सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसके साथ आएगा और अपना प्रोडक्ट बना लेगा जो है CHLOROFORM। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि इस सी ए ओ एच, ओ एच के साथ आएगा क्लोरल। क्लोरल कुछ इस प्रकार से C C L three C H O, एक और इसका मॉलिक्यूल आएगा C C L three C H O, और ये दोनों आपस में रिएक्शन करके बना लेंगे CHLOROFORM. यहाँ से देखिए, यहाँ तक ये बाहर निकल जाएंगे CHLOROFORM के रूप में, ये कंप्लीट CHLOROFORM के रूप में बाहर निकल गए, तो बन गए C H C L three और इसका दो मॉलिक्यूल बन जाएगा। साथ में ये कैल्शियम, दो ऑक्सीजन और ये पूरा समूह मिलकर के बना लेगा calcium formate, C H C O O का whole twice C A, calcium formate. तो हमारा प्रोडक्ट क्या प्राप्त हो गया, C H C L three CHLOROFORM प्राप्त हो गया। और यह एक प्रकार का प्रयोगशाला विधि भी है।
अब CHLOROFORM की बात करें तो यह जो है सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में O2 के द्वारा ऑक्सीकृत होकर जहरीला फोस्जीन गैस बनाता है। देखिए इसकी कहानी की बात करें तो पहले जो है पुराने ज़माने में इस CHLOROFORM का प्रयोग शल्य चिकित्सा में किया जाता था, जो कि यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है ये उपयोग। इसका प्रयोग जो है ना निश्चेतक के रूप में किया जाता था शल्य चिकित्सा शल्य चिकित्सा में, यानी मरीजों को जब कोई इंजेक्शन, बहुत बड़ा इंजेक्शन देना हो या फिर ऑपरेशन करना हो तो उन्हें बेहोश करने के लिए CHLOROFORM का प्रयोग किया जाता था। लेकिन ये CHLOROFORM जो होता है ना, इसका गंध विकार होता है और साथ ही इसमें देख रहे हो कि यह सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में O2 के द्वारा ऑक्सीकृत होकर के जहरीला फोस्जीन गैस बनाता है। ये बहुत ही जहरीला होता है, पॉइजनस होता है। पॉइजनस होने के कारण जैसे ही इस इस पॉइजनस गैस को मरीज के मरीज को सुंघाया जाता है तो उस कंडीशन में जहरीला होने के कारण उसमें उसकी जो है ना क्या कहते हैं उसमें उस उनकी जो है मृत्यु तक हो सकती है जहरीला होने के कारण। इसलिए इस CHLOROFORM का उपयोग जो है बंद कर दिया गया है आजकल। और क्या है कि ये जो बना हुआ है फॉस्जीन गैस, इस फॉस्जीन गैस को, ये जो फॉस्जीन गैस है, इस फॉस्जीन गैस को नॉन टॉक्सिक बनाने के लिए, यानी कि जो जहरीला है इसको और जहरीला बनाने के लिए और विषैला बनाने के लिए इसमें हम लोग एक परसेंट इथेनॉल मिला देते हैं। यानी जब हम लोग इसे बोतल में रखते हैं, CHLOROFORM को जब बोतल में रखते हैं तो बोतल को पूरी तरह से भर दिया जाता है। जिस बोतल में रखेंगे उस बोतल को पूरी तरह से, थोड़ा सा थोड़ा सा भी खाली नहीं रखेंगे, पूरी तरह से भर देंगे, भर ताकि उससे बोतल में थोड़ा सा भी ऑक्सीजन का मात्रा ना रहे। अगर ऑक्सीजन का मात्रा रहेगा तो देख रहे हो कि ये फॉस्जीन गैस बना लेगा, जो कि जहरीला होता है, जहरीला गैस बना लेगा, तो उसमें जो है ना थोड़ा सा भी ऑक्सीजन का मात्रा ना होना चाहिए। अगर उसमें ऑक्सीजन का मात्रा चला भी गया, मान लीजिए एक प्रतिशत ऑक्सीजन चला गया उसमें, तो वो जो ऑक्सीजन है कुछ फॉस्जीन गैस बनाएंगे। अब इस फॉस्जीन गैस से रिएक्शन करेगा ये एक प्रतिशत इथेनॉल, जो कि बोतल में भरा रहेगा। तो ये जो इथेनॉल है यह फॉस्जीन गैस के साथ रिएक्शन करेगा, तो देखिए कंपाउंड क्या बनाएगा। ये phosgene gas C double bond O C L और इधर सी एल। जब इसके साथ रिएक्शन करेगा वन परसेंट इथेनॉल, तो इससे जो कंपाउंड बनेगा वो ये बनेगा। इसके साथ रिएक्शन कर देते हैं इथेनॉल का, यानी C H three C H two O H. जब इसके साथ ये रिएक्शन करेगा तो इससे जो कंपाउंड बनेगा ना वो ये बनेगा। यहाँ देखिए ये सी एल और ये सी एल एच के साथ प्रतिस्थापित हो जाएंगे और ये जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ ओ के साथ सी टू एच फाइव, और इस ओ के साथ फिर से C H two C H three, यानी यहाँ से कंपाउंड जो बनता है वो बनता है डाई इथॉक्सी, ये इथ ओ है तो ऑक्सी, यहाँ भी इथ दो कार्बन के लिए इथ, ओ है तो ऑक्सी, यानी डाई, डाई इथॉक्सी कार्बोनेट बनता है। यानी जब फॉस्जीन का रिएक्शन इथेनॉल से कराते हैं तो कंपाउंड बनता है डाई इथॉक्सी, डाई इथॉक्सी कार्बोनेट। और ये डाई इथॉक्सी कार्बोनेट जो होता है ना, यह नॉन नॉन टॉक्सिक होता है, यानी अविषैला होता है। इसलिए क्या करते हैं, जब बोतल को पूरी तरह से बंद किया जाता है तब उस समय बोतल में एक प्रतिशत इथेनॉल मिला दिया जाता है, जिससे कि यह पदार्थ बन जाए और इसके बनने के कारण यह अविषैला हो जाता है, तो ज़्यादा नुकसान नहीं हो पाता है। उसका उपयोग हम फिर, फिर कर सकते हैं। आगे देखिए, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग हम लोग करते हैं फ्रियॉन प्रशीतक are to to बनाने में। Are to to तो होता है ये C H F two C L, या फिर इसको लिख सकते हैं C H C L F two. ये, ये होता है आर ट्वेंटी टू। यह एक प्रकार का प्रशीतक है जिसको बनाने में CHLOROFORM का प्रयोग करते हैं। उसके बाद इसका प्रयोग हम लोग निश्चेतक के रूप में करते हैं, शल्य चिकित्सा में निश्चेतक के रूप में करते हैं। और सबसे बड़ी बात कहें तो इसका प्रयोग क्या किया जाता है, तो डाकुओं के द्वारा, चोरों के द्वारा किसी को लूटपाट करने में। जैसे किसी को लूटना हो तो रुमाल में लगा करके ले गए, मूवी में आप लोग देखोगे कि रुमाल में ले, लगा करके ले गए, उसको नाक पर सटा दिया और बेहोश हो जाएगा। तो उस कंडीशन में उनके पास जितने भी संपत्ति होंगे वो लूट ले करके चोर डाकू ले जाते हैं। तो उसमें भी इसका प्रयोग होने लगा था, CHLOROFORM का प्रयोग। इसलिए CHLOROFORM फॉर्म का प्रयोग आजकल जो है ना निश्चेतक के रूप में नहीं किया जाने लगा है। इसके जगह पर किसी अन्य कार्बनिक यौगिक का प्रयोग किया जाता है। तो दो उपयोग हो गए, पहला फ्रियोन प्रशीतक आर ट्वेंटी टू बनाने में, या सिर्फ यूँ कहें कि फ्रियोन प्रशीतक बनाने में, और दूसरा है निश्चेतक के रूप में। हम इसकी हानि की बात करें तो सबसे बड़ा पहला हानि यही हो जाएगा कि इससे फॉस्जीन का निर्माण होता है, और जब फॉस्जीन का निर्माण होगा तो इसके संपर्क में आते ही इंसान की मृत्यु तक हो सकती है, जो कि जहरा, जहरीला होता है। इसलिए इसका नेक्स्ट हानि है कि जब यह वायुमंडल में 900 ppm रहेगा, 900 ppm, यानी 10 लाख भाग में 900 भाग अगर CHLOROFORM का रहेगा तो उसमें सांस लेने से थकान होने लगता है, चक्कर आने लगता है और सिर दर्द शुरू हो जाता है। दूसरा उपयोग की बात करें तो इसी CHLOROFORM का 900 ppm से अधिक वायुमंडल में उपस्थिति से यानी इतना पीपीएम, पीपीएम से अधिक अगर संपर्क में आता है तो उसमें श्वसन से, सांस लेने से या बार-बार यूज करने से हमारा यकृत और वृक्क जो है ना वो नष्ट हो जाते हैं। यानी मनुष्य जब 900 पीपीएम से या यूँ कहें कि अधिक मात्रा में संपर्क में आने से, CHLOROFORM के संपर्क में आने से जो यकृत और वृक्क जो है वो नष्ट होने का, होने का डर रहता है। तो ये इसके हानि हो गए। अगर हम इसकी बात करें तो इसका दो बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है। तो इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लें, फिर केमिकल रिएक्शन बताते हैं। दो केमिकल रिएक्शन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छाप लिया, चलिए इसका दो केमिकल रिएक्शन देखते हैं CHLOROFORM का। केमिकल रिएक्शन ई नंबर में, ये डी नंबर, इसका कहानी हो गया ई नंबर में। इसका कुछ केमिकल रिएक्शन है, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शन है। केमिकल रिएक्शन इसका फर्स्ट केमिकल रिएक्शन है कि ये जो CHLOROFORM है C H C L three, इसको जब आप लोग ए जी के साथ गर्म करोगे तब इससे जो कंपाउंड बनेगा वो आप लोग खुद बताना। इसके कंपाउंड को बनाने के लिए शॉर्टकट मेथड देखते हैं। शॉर्टकट इसमें क्या करना है, ये सी इसके साथ एच जुड़ा हुआ है और तीन सी एल जुड़ा हुआ है, तीन सी एल, और फिर से इधर ले लेते हैं सी, ये एच और इसके साथ जुड़े हुए हैं सी एल, सी एल और सी एल, यानी तीन सी एल जुड़े हुए हैं। इसके बीच में आप लोग रख दो छः ए जी को, सिक्स ए जी। आप लोग जानते हो कि ए जी पर प्लस वन चार्ज और सी एल पर माइनस वन चार्ज, तो एक ए जी एक सी एल को लेकर के बाहर निकल जाएगा। इस प्रकार ये छः ए जी जो है ना, इस छः ए जी को छः सी एल लेकर के बाहर निकल जाएँगे। तो यहाँ जो बॉन्ड खाली हो गया, बाहर क्या निकल गया, सिक्स ए जी सी एल, छः ए जी सी एल बाहर निकल गए। और साथ में आप लोग देख रहे हो कि इस कार्बन का और इस कार्बन का तीन बॉन्ड खाली हो गया। अगर ये दोनों कार्बन, कार्बन का जो तीन बॉन्ड खाली हुआ है, दोनों आपस में जुड़ेंगे तो ट्रिपल बॉन्ड बनाएँगे और इसके साथ एक एक हाइड्रोजन जुड़ा रहेगा। यानी जब CHLOROFORM को एजी के साथ गर्म करते हैं तो अपना जो कंपाउंड बनता है वो बनता है इथाइन, जिसको हम लोग एसिटाइलिन भी कहते हैं। तो इससे जो कंपाउंड बन गया वो बन गया H C triple bond C के साथ एच, इथाइन बन गया, इथाइन। इसी को कहते हैं एसिटाइलिन। ये कंपाउंड बन गया। तो एक पहला रिएक्शन हुआ। इसका भी स्क्रीनशॉट ले, एक और रिएक्शन बताते हैं, एक और रिएक्शन, चलो नीचे ही बता रहा हूँ, एक और रिएक्शन देखिएगा।
नेक्स्ट रिएक्शन, नेक्स्ट रिएक्शन, ये फर्स्ट रिएक्शन हो गया। सेकेंड रिएक्शन, ये जो CHLOROFORM है C H C L three, अगर आप लोग इसका रिएक्शन करा देते हो एच एन ओ थ्री के साथ, एच एन ओ थ्री के साथ, इसके साथ इसका रिएक्शन कराओगे तो देखना क्या बनेगा। फिर से CHLOROFORM सी के साथ एच, यहाँ पर तीन सी एल जुड़े हुए हैं, तीन सी एच, सी एल जुड़े हुए हैं, इसका रिएक्शन करा देते हैं एच एन ओ थ्री के साथ। आप लोगों को एच एन ओ थ्री का स्ट्रक्चर मालूम होना चाहिए। स्ट्रक्चर होता है H O N O two, ये स्ट्रक्चर है। यानी जब इसका रिएक्शन नाइट्रिक अम्ल के साथ कराते हैं तो ये जो है ना इस प्रकार से यहाँ से जल बाहर निकल जाएगा, देख रहे हो एच ओ एच है, जल बाहर निकल जाएगा और इसका जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा सी एन ओ टू और इसके साथ तीन सी एल आपस में जुड़े रहेंगे। तो इससे जो कंपाउंड बना, इस कंपाउंड का नाम है नाइट्रो CHLOROFORM, नाइट्रोक्लोरोफॉर्म, या इसी को हम लोग कहते हैं क्लोरोपिक्रीन, क्लोरोपिक्रीन। और इस रिएक्शन को बताने के पीछे का सबसे बड़ा रीजन है कि ये जो अपना गैस बन गया, इस गैस को हम लोग कहते हैं टीयर गैस। क्या कहते हैं? टीयर गैस, आंसू गैस। जैसे बहुत बड़ा भीड़ हो गया हो तो उस भीड़ को दूर करने के लिए जो पुलिस वाले होते हैं, जो कानून होते हैं, जो फोर्स होते हैं, वो फोर्स जो है ना कभी-कभी भीड़ को साइड करने के लिए टीयर गैस का प्रयोग करते हैं। यानी वो जो गैस का प्रयोग करते हैं ना, उसी गैस को हम लोग कहते हैं टीयर गैस। तो ये दो केमिकल रिएक्शन हो गए। उम्मीद करते हैं कि इस लेक्चर को देखने में आप लोगों को आनंद आया होगा, इससे बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर इसी तरह का और भी वीडियो चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहें और वीडियो का आनंद लेते रहें। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में एक और बेहतर कंसेप्ट के साथ, तब तक पढ़ते रहें।